नमस्कार दोस्तों मैं कमलेश कुमार आज हम सभी जानेंगे क्यों मनाया जाता है विस्वखाद सुरक्षा दिवस क्या है इसका महातुर। विस्वखाद सुरक्षा दिवस World Food Safety Day हर साल 7 जुन को 20 घर में मनाया जाता है इस दिन को मनाने का मुख्य उदेश से खाद सुरक्षा के परति लोगों को जागरू करना है खराब एवं दोसित भोजन करने की कारण से हर साल 1000 लोग बिमार पड़ते हैं तथा गंभीर बिमारिय जाते हैं इस दिन को मनाया जाने का मुख्य कारण हाद सुरक्षा के परति उन लोगों को जागरू करना है जो खराब भोजन का सेवन-करनी की वज़े से गंभीर रोगों से गरस्त हो जाते हैं साथ ही यह सोनिशित किया जाना है कि परतेक बेक्ति को भरपूर मात्रा में एक साल विश्व स्वास्ति संगठन यानी WHO World Health Organization इस दीन को इस लक्ष से मनाता है कि खराब धर्वन दूसित खाने से होने वाली बीमारियों को रूपा जा सके तथा इन्हें पहचाना जा सके एवन खाद जनीत रोगों के जोखिम का ठीक तरह से प्रबंधन करके लोगों के स् अच्छा बनाये जा सके डवलो एचो के अनुसार विश्व खाद सुरक्षा दिवस यानी World Food Safety Day वैस्विक अस्तर पर साथ जूम को मनाये जाता है परत्यक साल इस दीन के लिए एक थीम ते की जाती है इस साल World Food Safety Day 2022 की थीम सेफर फूर्द बैटर हेल्थ है बता दें डवलो एचो ने इसके लिए एक केंपेंड भी लॉंच किया है स्वयूत राष्ट महासभा द्वारा साल 2018 में विश्व खाद सुरक्षा दिवस मनाने की गोश्णा की गई थी बता दें तभी से परतेग साल साथ जूम को इस दीन का आयोजन किया जाने लगा कुरोना महमारी की कार पिछले साल इस दीन का आयोजन ओनलाइन ही किया गया था विश्व खाद सुरक्षा दिवस वर्ल्ड फूर्ट सेफ्टी डे का उद्वे से मानो स्वास्त है खाद सुरक्षा खाद परदूसों को रोकना एम प्रबंधन के लिए आकरसिक करता है डबलो एचो की मताविक परती एक साल 10 में से एक वेक्ति की बीमारी दूसित भोजन की कारण से होता है यह बीमारी का खतरा उन बच्चों में ज्यादा देखने को मिलता है जिनकी उपर 5 साल से कम है डबलो एचो की रिपूर्ट की मुताविक परती एक साल 1,25,000 बच्चे अपनी जान गव दोस्तो हमारा अपना भी कर्तब यह है कि हम भी इस जनकारी को समझें दूसरू तक साध्या करें और अपने स्वास्त के साथ दूसरू का भी ख्याव रखें क्यूंकि स्वास्ते ही धन है जनकारी अच्छी लगी है लाइक कीजी शेर कीजी झाल मारा अपने स्वास्ते है जनकारी बहादा आपने स्वास्ते ही तक से आफ़ाना के साथ दूसरू लगई भी मशादा है जनकारी धनकारी कर्ण